हमारे इस चैनल पे हम अक्सर बैटरीज के बारे में बहुत बातें करते हैं और हमने अब तक अलग-अलग तरीके की बैटरीज के बारे में आप सब लोगों को बताया है, मगर अब एक बहुत ही यूनिक तरीके की बैटरी आ रही है। दरअसल ये बैटरी नहीं है बल्कि एक गैस को बैटरी की फॉर्म में कन्वर्ट करा गया है। और इसकी सबसे अमेजिंग बात पता है क्या है? इसका लाइफ स्पैन। कंपनीज क्लेम कर रही है कि 20,000 चार्ज साइकिल तक ये वाली बैटरी आपका साथ निभाएगी। अब किस, किसी को समझना होगा कि 20,000 चार्ज साइकिल का मतलब क्या है, तो ऑन एन एवरेज एक सबसे अच्छी क्वालिटी की लिथियम बैटरी भी 1800 से 1900 साइकिल्स तक चलती है, जो कि आपके फोन में, आपकी ईवी में, लैपटॉप में, इन सब में लगी हुई होती है। मगर इसी की जगह पे अगर एक hydrogen बेस्ड बैटरी बन जाए जो कि 20,000 चार्ज साइकिल चले, तो ये बहुत ही अमेजिंग है। इस वाली वीडियो में वैसे तो हम इस बैटरी के बारे में ए टू जेड सारी जानकारी हासिल करेंगे, बट एक बैकग्राउंड बेस बना देते हैं अपने सब व्यूअर्स के लिए, क्योंकि कुछ लोग नॉन टेक्निकल भी होते हैं तो उनको भी थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि हम क्या बात करने वाले हैं। तो देखो दोस्तों, hydrogen जो है हमारी यूनिवर्स में सबसे ज्यादा मिलने वाला एलिमेंट है और इसी के साथ साथ hydrogen की energy density भी सबसे ज्यादा होती है सारे एलिमेंट्स में। मगर इन दोनों चीजों के साथ साथ hydrogen की एक परेशानी भी है। hydrogen बहुत चिपकू है, ये कभी भी अकेला नहीं मिलेगा यूनिवर्स में, मिलेगा तो किसी ना किसी दूसरे एलिमेंट के साथ में चिपका हुआ मिलेगा। एग्जाम्पल के लिए H2O, hydrogen oxygen के साथ में पानी बना देगा। और यहीं पे आता है hydrogen का सबसे बड़ा चैलेंज, उसको उस दूसरे एलिमेंट से अलग करना। hydrogen जिसके साथ में चिपकता है उससे इतना प्यार करने लगता है कि वो उससे अलग ही नहीं हो पाता, और इसको अलग करने के लिए हमें इसमें बहुत ज्यादा एनर्जी देनी पड़ती है, जिससे कि हम hydrogen को एक यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें। और अगेन उस hydrogen को यूजेबल फॉर्म में बनाना अपने आप में बहुत एनर्जी कंजम्पशन वाला प्रोसेस है। और इसके बाद में आती है दूसरी सबसे बड़ी दिक्कत hydrogen की, वो है hydrogen की स्टोरेज। देखो, hydrogen को अगर हमें स्टोर करना होता है तो पहला होता है लो प्रेशर में hydrogen को स्टोर कर लो। ये वाले मेथड के अंदर जो hydrogen हम स्टोर कर पाएंगे उसके लिए जगह तो बहुत सारी चाहिएगी, मगर उसकी energy density बहुत कम होगी, तो एक फिजिबल ऑप्शन नहीं रहता। दूसरा ऑप्शन आता है hydrogen को कंप्रेस करके स्टोर करना। अब जब हम hydrogen को कंप्रेस करके स्टोर करते हैं तो कंटेनर्स का प्रेशर अप्रोक्सीमेट 10,000 PSI तक जा सकता है। तो यहां पे वेसल का वजन अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है, और एक नॉर्मल होम ओनर के लिए इस तरीके के वेसल को अपने घर में रखना पहला तो ये सेफ्टी इशू रेज करता है, और उसी के साथ साथ इसका मेंटेनेंस एंड अपकीप भी बहुत ज्यादा होता है। अब आ जाते हैं हम तीसरे तरीके पे, हम बैटरी पे भी आएंगे जो कि घरों में इस्तेमाल हो सकती है hydrogen बेस्ड, बट उससे पहले हमें थोड़ा सा तो समझना पड़ेगा hydrogen के बारे में। तो तीसरा तरीका क्या है hydrogen की स्टोरेज का, वो है hydrogen को लिक्विफाई कर दो और फिर उसे स्टोर कर लो। Hydrogen एक्चुअल में तो गैस है, बट उसको लिक्विड में भी बनाया जा सकता है जब हम उसको फ्रीज कर दें माइनस ढाई सौ डिग्री सेल्सियस तक। इस टेम्परेचर पे hydrogen लिक्विड में बदल जाएगा और आप उसे इजीली स्टोर कर सकते हो। मगर अगेन ये वाला तरीका भी बहुत एक्सपेंसिव है। तो पहला खर्चा तो हो गया hydrogen को अलग करने का, जिस भी एलिमेंट के साथ में वो था, यहाँ पे हमने पैसा डाला। उसके बाद में hydrogen की स्टोरेज के लिए या तो उसे हम कंप्रेस करके स्टोर करें या फिर उसे लिक्विड में कन्वर्ट करके स्टोर करें, दोनों ही तरीकों में हमारे पैसे बहुत लग रहे हैं। और यहाँ पे एक ऐसी बैटरी बना पाना hydrogen का इस्तेमाल करके जो कि लिथियम को टक्कर दे सके, क्योंकि लिथियम अपने आप में बहुत चीप हो चुका है। ग्यारह हजार रुपए पर किलोवाट आवर आज की डेट में लिथियम का प्राइस चल रहा है, लिथियम की बैटरी का प्राइस चल रहा है। तो इस रेंज में hydrogen Battery को ला पाना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। बट हम आगे एक और नए तरीके की बात करने वाले हैं जिसमें हम hydrogen को रूम टेम्परेचर पे और नॉर्मल प्रेशर पे स्टोर कर सकते हैं। अब ये जो तीसरा तरीका है ये कोई बिल्कुल लेटेस्ट तरीका नहीं है। इनफैक्ट hydrogen को इस फॉर्म में स्टोर करने की शुरुआत तो 1930 में ही हो गई थी। अब ये तरीका क्या है? ये तरीका है hydrogen को metal hydride की फॉर्म में स्टोर करने का। और जैसे ही इस मेटल के पास में हम hydrogen को ले आते हैं तो जो hydrogen का मॉलिक्यूल होता है वो बट जाता है दो इंडिविजुअल एटम्स में, और ये एटम्स उस मेटल की लेयरिंग के बीच में जाके स्टोर हो जाते हैं, और इसे ही हम metal hydride की फॉर्म में hydrogen को स्टोर करना बोलते हैं। और कुछ लोग इसको सॉलिड स्टेट hydrogen batteries बोलना भी पसंद करते हैं, बट इसमें जो सॉलिड वाला पोर्शन होता है ना वो तो खाली मेटल होता है, बट hydrogen तो गैस फॉर्म में ही स्टोर होती है। मगर अब यहाँ पे एक सवाल आता है, मेरे भी दिमाग में आया था कि मेटल ऑलरेडी इतनी सारी जगह लेके बैठा हुआ है और उसके मॉलिक्यूल्स के बीच में hydrogen को स्टोर करना स्पेस ही कहाँ मिलेगा, और यहाँ पे तो सिलेंडर का जो वजन होगा जिसमें हम कंप्रेस्ड फॉर्म में hydrogen को स्टोर कर रहे थे उससे कहीं ज्यादा वजन हो जाएगा। तो इसका सिंपल सा साइंटिफिक आंसर है कि इसका वॉल्यूमेट्रिक energy density निकाल लो। तो जब hydrogen गैस की फॉर्म में स्टोर होता है, कंप्रेस्ड गैस की फॉर्म में, तो इसकी जो energy density आती है वो आती है 40 केजी पर क्यूबिक मीटर। और इसी के बाद में जब हम इसको लिक्विड में कन्वर्ट कर देते हैं तो हमारी energy density आती है 70 केजी पर क्यूबिक मीटर। मगर जब हम इसको लिक्विड हाइड्राइड की फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं तो हमारे को 80 केजी पर क्यूबिक मीटर की energy density मिल जाती है। मतलब कि hydrogen को गैस की फॉर्म में, लिक्विड की फॉर्म में, और इन दोनों से भी ज्यादा हमें energy density मिलती है जब हम इसे metal hydride में स्टोर करते हैं। तो टेक्निकली मेटल के बीच का जो पोर्शन होता है उसके अंदर hydrogen बहुत अच्छे से पैक और सील हो जाती है। मगर अब जो hydrogen हमने स्टोर कर दी metal hydride के अंदर, इसे निकालना भी तो होगा। तो इसके लिए क्या प्रोसेस होता है? इसके अंदर एक सिंपल सा प्रोसेस होता है कि metal hydride को गर्म कर दो।
हम जैसे ही उसे गर्म करते हैं मॉलिक्यूल्स में वाइब्रेशंस होता है और hydrogen जितनी भी आपने स्टोर करी थी वो बाहर आ जाती है। मगर यहाँ पे एक और बड़ा चैलेंज आता है कि यहाँ पे स्टोरेज में तो हमारी मेहनत नहीं लगती। जैसे पहले वाले केस में लिक्विड फॉर्म में स्टोर करने के लिए hydrogen को हमें उसे minus two hundred and fifty degree Celsius तक ठंडा करना पड़ रहा था, जिसमें एनर्जी लग रही थी। तो metal hydride में स्टोरेज में तो एनर्जी नहीं लगती, बट कुछ metal hydride में वापस गैस को निकालने में बहुत एनर्जी लगती है, क्योंकि जो हम metal hydride को गर्म करने की बात कर रहे हैं वो 300 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने की बात कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे एक सवाल मन में आता है कि जब इतना ही पावर कंजम्पशन हो रहा है कि metal hydride को 300 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करना पड़ रहा है, तो ये बैटरी फिजिबल कहाँ से बनेगी? इतनी एनर्जी तो ये बैटरी अपने आप को गर्म करने में और hydrogen को देने में ही ले लेगी, तो बचेगा क्या इस्तेमाल के लिए? तो यहाँ पे आती है नई नई रिसर्च। जैसे इसी तरीके की एक बैटरी पे रिसर्च चल रही है हाईमैक सिस्टम्स की। तो हाईमैक एनर्जी सिस्टम्स ने एक वेसल बनाया है और उस वेसल के अंदर इन्होंने मेटल पाउडर डाला है। ये एक्चुअल में एक एलॉय पाउडर है और इसके अंदर hydrogen को डाला जाता है। और अगेन जब इसके अंदर hydrogen को डाला जाता है तो इस वेसल का टेम्परेचर अप्रॉक्स 15 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है बेटर एब्जॉर्प्शन के लिए, और इसके अंदर से गैस को रिलीज करा जा सकता है जब हम इस वेसल का टेम्परेचर अप्रॉक्स 95 डिग्री सेल्सियस कर देंगे। तो 300 से 95 डिग्री सेल्सियस पे तो हम आ गए, मगर यहाँ पे एक और रिसर्च चल रही है जिसको कर रही है जेकेएन। तो hydrogen Battery की इस रिसर्च में जेकेएन एक स्टेप और आगे चली गई है। इन्होंने मेटल अलॉय पाउडर लिया है और उसको कंप्रेस करके पैलेट्स बना दिए हैं छोटे-छोटे। ये वाले पैलेट्स ज्यादा अच्छे से hydrogen को एब्जॉर्ब कर पाते हैं और इसी के साथ साथ जब इन पैलेट्स से hydrogen को निकालना होता है तो हमें जो इसको टेम्परेचर देना होता है वो देना होता है केवल 65 डिग्री सेल्सियस। तो देखा आपने कहा हम 300 डिग्री सेल्सियस से रिसर्च कर करके 65 डिग्री सेल्सियस तक आ गए। और इसी के साथ साथ जेकेएन ना पूरा एक सिस्टम डिजाइन कर रहा है, इकोसिस्टम hydrogen का। तो hydrogen को तो ये इन पैलेट्स में स्टोर करेंगे, मेटल पैलेट्स में, metal hydride की फॉर्म में। फिर उसे 65 डिग्री सेल्सियस पे टेम्परेचर देके ये उसमें से hydrogen निकाल लेंगे। अब इस टेम्परेचर को निकालने की भी कहानी अनोखी है, क्योंकि जब हम hydrogen से इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं तो अगर आपने 100 रुपए की hydrogen ली है तो 40 रुपीस की ही आप बिजली बना सकते हो। 60% है वो हीट में वेस्ट चला जाता है, फ्यूल सेल का जब यूज करके hydrogen से बिजली बनाई जाती है। अब इन्होंने इसी हीट का इस्तेमाल करा है अपने पैलेट को गर्म करने के लिए, और इसी के साथ-साथ इन्होंने इसी हीट का इस्तेमाल करा है वाटर बॉइलिंग के लिए भी। तो ये इलेक्ट्रिसिटी भी बनाएंगे, पानी भी घर का गर्म कर देंगे। अगर घर के अंदर सर्दियों का मौसम है तो घर को भी यही हीट गर्म कर देगी। तो इसकी वजह से इनके पूरे के पूरे सिस्टम की जो राउंड ट्रिप एफिशिएंसी है, राउंड ट्रिप एफिशिएंसी जिन लोगों को नहीं पता, इसका मतलब होता है कि हमने कितनी यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी दी बैटरी को और वापस हमें कितनी यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी मिली।
तो राउंड ट्रिप एफिशिएंसी अभी तक जो सबसे अच्छी बैटरी की है वो है लिथियम बैटरी की, अराउंड 90 टू 95%। तो इनका सिस्टम वो जो वेस्ट हीट जा रही थी पहले फ्यूल सेल वाले सिस्टम में, उस हीट को कैप्चर कर लिया है इन्होंने और इनके सिस्टम की राउंड ट्रिप एफिशिएंसी आती है 90% की, जो कि बहुत रिमार्केबल है। और चार्ज साइकिल्स का बेटर आइडिया, मतलब आप एक बैटरी को कितनी बारी चार्ज कर सकते हो और कितनी बारी डिस्चार्ज कर सकते हो। और GKN ही अकेली कंपनी नहीं है, एक ऑस्ट्रेलियन बेस्ड कंपनी है लावो, जो भी इसी तरीके के सिस्टम पे काम कर रही है और वो भी hydrogen को metal hydride की फॉर्म में ही स्टोर कर रही है। और ये जो दोनों सिस्टम्स हैं JKN का और लावो का, ये दोनों कमर्शियली अवेलेबल है, हम इनको मार्केट से जाके परचेज भी कर सकते हैं, बट करेंटली इनकी कॉस्टिंग लिथियम से काफी ज्यादा महंगी है। मगर क्या आप लोगों को एक चीज पता है, मैंने अभी हाल ही में एक गाड़ी देखी जो कि इलेक्ट्रिकल गाड़ी थी, मगर पूरी गाड़ी ढूंढने पर भी मुझे उसमें कोई भी बैटरी नहीं मिली। फिर मैंने जब पूछा कि अरे भाई इसकी बैटरी कहाँ है, गाड़ी में तो कहीं पे भी नहीं मिली, तो उन्होंने मेरे को बताया कि इस वाली गाड़ी का जो स्ट्रक्चर है वो ही इसकी बैटरी है। तो जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आने वाली एक नई इनोवेशन की जिसका नाम है स्ट्रक्चरल बैटरी। हमने इस पे भी एक डिटेल में वीडियो बनाई है, अगर आप लोगों ने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप डेफिनेटली कुछ ना कुछ मिस आउट कर रहे हो। यहाँ पे आ रही है, आप अभी के अभी क्लिक करके देखो।